श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप सभी को मेरा प्रणाम है। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो चलिए हम आपके लिए न्यू वीडियो जो लेकर के आए हैं उसके बारे में कुछ चर्चा कर लेते हैं। तो जो कथा चल रही है गुरुजी की बुरहानपुर में अश्वत्थामाशिवमहापुराणकथा जो गुरुजी के द्वारा कही जा रही है, जिसका आज तीसरा दिवस है, तो उसकी कथा का सार हम आपके साथ में शेयर कर रहे हैं। तो जैसे कि हम सबसे पहले बात करते हैं एक सीख की जो गुरुजी हमें हमेशा देते ही हैं। तो गुरुजी ने आज हमें बहुत अच्छी बात, एक और बात जो कि हमें बताते ही रहते हैं, तो वह हमें बताई है। गुरुजी ने बोला है कि पानी पियो छान और गुरु करो जान। मतलब पानी जैसे हम छान के पीते हैं उसमें गंदगी ना आए, हमें कोई बीमारी ना हो, उसी तरह हमें गुरु जी भी ध्यान से करने चाहिए कि ऐसा गुरु हमें अपने जीवन में अपनाना चाहिए जो हमें सद्मार्ग की ओर ले चले, उचित मार्ग से हमें अवगत कराएं, उससे वंचित ना कराएं। ऐसा गुरु हमें अपने जीवन में करना चाहिए। और गुरु दक्षिणा जो कि हमें सिर्फ जीवन में एक ही बार लेनी चाहिए। कल कथा चल रही थी कि अश्वत्थामा जो कि सिर्फ चार साल की उम्र में थे, वह घर से चले गए थे। वह गए थे शिव जी से दूध की प्राप्ति करने के लिए, तप में बैठ गए थे। गुफा में जाकर के उन्होंने एक शिला को बाबा भोलेनाथ मान करके उनका पूजन अर्चना की थी, उनके तप में लीन हो गए थे। तो इसका आगे हम वर्णन करेंगे इस कथा में, इसके सार के अनुसार। और गुरुजी ने हमें एक बहुत अच्छी बात बताई है कि हमें किसी में भेदभाव नहीं करना चाहिए, क्योंकि जिस व्यासपीठ पर बैठ कर के जो गुरुजी कथा बांचते हैं, वह जो चौकी पर जो श्रीमद् गीता भागवत या जो शिव महापुराण जो भी पाठ रखा जाता है जिस चौकी पर, वो चौकी के चारों पैर चारों जातियों में विद्यमान होती है। एक पैर को वैश्य, एक पैर को क्षत्रिय, एक पैर को शूद्र और एक पैर को ब्राह्मण के नाम से विघटित किया गया है। इसीलिए हमको किसी में भेदभाव नहीं करना चाहिए। अब थोड़ा कथा की ओर चलते हैं। तो गुरुजी ने हमें बताया कि एक दिन माँ पार्वती भोले बाबा से बोलती हैं कि हे नाथ, आप अपनी तीनों आँखें बंद रखते हो, तीनों नेत्र बंद रखते हो, तो आपको कैसे पता चलेगा कि कोई भी भक्त जो आपके दरवाजे पर आ रहा है वो किस भक्ति भाव से क्या आस लेकर के आपके पास आ रहा है। आप अपने तीनों नेत्रों में से एक नेत्र तो कम से कम खोल के रखा करिए। तो बाबा भोलेनाथ ने बोला, किसने कहा पार्वती कि मैं अपने नेत्रों को बंद रखता हूँ। पार्वती, आपको मेरे मुख पर जो तीन नेत्र दिखते हैं, मेरे नेत्र सिर्फ वही नहीं हैं। मैं आपको बताता हूँ कि मैं अपने भक्तों की पुकार को कैसे सुनता हूँ। तब भोले बाबा ने माँ पार्वती को उत्तर देते हुए बोला कि मेरे तीन नेत्र सिर्फ मेरे फेस पर, मेरे मुंह पर नहीं, मेरे त्रिशूल में समाये हुए हैं। मेरे तीन नेत्र मेरे बेलपत्र में समाये हुए हैं। मेरे तीन नेत्र मेरे जलाधारी में समाये हुए हैं। मेरे तीन नेत्र मेरे जो भक्त मेरे मंदिर की, मेरे शिवालय की चौखट चढ़ के आता है, वहाँ समाये हुए हैं। जब कोई भक्त किसी भी आस से आता है और वह शिवालय की चौखट को जब चढ़ता है तो जहाँ वहाँ जो मेरा दूत रहता है मणिभद्र, उसके जो तीन नेत्र हैं वह उस तीन नेत्रों से उस भक्त की मन की दशा को भांप कर लेता है और वह मुझसे बता देता है। बाबा बोले कि मैं अपने नेत्रों को बंद करके रखता भी हूँ तो भी मणिभद्र के द्वारा उस भक्तों की जो भी आस होती है वो पूर्ण की जाती है। अगर वह मणिभद्र भी इस कार्य को नहीं कर सकते हैं तो जो भक्त मेरे शिवालय में आता है और बेलपत्र को स्पर्श करके वह जिस भाव से मेरे ऊपर अर्पित करता है तो उसके भाव को मैं समझ जाता हूँ। बाबा ने पार्वती माँ को बोला कि जब वह बेलपत्र चढ़ाता है, जब वह बेलपत्र गीली होती है, तब मैं समझ जाता हूँ कि इसके शरीर में कोई ना कोई रोग समाया हुआ है। जब वह बेलपत्री के डंठल को पीछे करके मेरे ऊपर अर्पित करता है तो मैं समझ जाता हूँ कि कोई ना कोई अदालत का केस चल रहा है और यह इससे बहुत परेशान है। जब कोई भक्त बेलपत्र के मध्य भाग को पकड़ के मुझे चढ़ा अर्पित करता है तो मैं समझ जाता हूँ कि इसकी ग्रह दशा सही नहीं चल रही है। जब कोई भक्त बेलपत्री के दोनों पत्तियों को पकड़ करके मुझ पर अर्पित करता है तो मैं समझ जाता हूँ कि ये संतान से संतान इसकी दुख से या फिर किसी भी बीमारी से ग्रसित है, इसलिए यह बहुत दुखी है। बेलपत्र के बीच के भाग को पकड़ के अगर चढ़ाता है तो मैं समझ जाता हूँ कि इसको धन वैभव की कमी है। इसीलिए कहते हैं कि भोले बाबा को जल जो है शिवालय में जाकर के अर्पित करना चाहिए, क्योंकि घर में जो शिवलिंग होती है उस पर जलाधारी नहीं होती है और शिवालय में जलाधारी का होना अनिवार्य इसीलिए होता है। अब बात कर लेते हैं कथा की। महज चार साल के अश्वत्थामा जो कि तप में लीन थे, तो एक दिन बाबा भोलेनाथ उनके सामने प्रकट हुए और प्रकट होकर के महादेव बाबा ने अश्वत्थामा से बोला, अश्वत्थामा तुम्हें क्या वरदान चाहिए? तो अश्वत्थामा ने बोला कि बाबा मुझे सिर्फ दूध पीना है, गौ माता का शुद्ध दूध पीना है। महादेव बाबा ने बोला कि सब जो तप करते हैं, मेरी आराधना करते हैं, उनको धन वैभव संपदा इन चीज़ों की आवश्यकता होती है और वही मुझे वह मुझसे यही वरदान मांगते हैं, तुम सिर्फ दूध मांगते हो। तब अश्वत्थामा ने बोला कि हाँ, मेरी माँ ने बोला है कि सबसे ज़्यादा दूध महादेव पर चढ़ता है और महादेव भी तुमको दूध पिलाएंगे, इसलिए मुझे आपसे दूध पीना है।
आप जो मुझे दूध अपने द्वारा पिलाओगे वह दूध कोई अमृत से कम नहीं होगा। महज चार साल के अश्वत्थामा के तप से, प्रार्थना से, तपस्या से बाबा इतने प्रसन्न हुए कि वहाँ पर बाबा ने दूध की एक धार चला दी, जो अश्वत्थामा ने उसको पान किया और महादेव बाबा वहाँ पर टपकेश्वर महादेव के नाम से विद्यमान हुए। महादेव बाबा को वहाँ टपकेश्वर महादेव या दुग्धेश्वर महादेव के नाम से भी जाना जाता है, जो कि आज भी वहाँ विद्यमान है, जो कि उत्तराखंड में है। गुरुजी ने आज हमें कुछ दोषों के बारे में भी बताया है, जिसमें से सबसे पहले आता है काल सर्प दोष, दूसरा आता है वास्तु दोष और तीसरे नंबर पर आता है पितृदोष। काल सर्प दोष और वास्तु दोष कैसे आता है, हमें गुरुजी ने बताया कि जब हम अपने घर में भगवान को स्नान कराते हैं एक थाली में रख कर, तो उसमें गणेश जी और भोले बाबा भी विद्यमान रहते हैं। तो जहाँ वृंदा का भोले बाबा और तुलसी को, भोले बाबा और गणेश जी को श्राप है कि अगर तुलसी दल कोई तुम पर अर्पित करेगा तो उसको काल सर्प दोष और वास्तु दोष के लग जाएगा। इसलिए हमें जो हम स्नान कराते हैं घर के भगवान को, वहाँ जो जल होता है वह जल हमें तुलसी के पौधे को नहीं अर्पित करना चाहिए, वह हम अपने घर के और किसी पौधे में अर्पित करें, इससे यह दोष हट जाते हैं। और तीसरा आता है पितृदोष। पितृदोष कैसे हटता है? जब हम बाबा के शिवालय अपने घर से लोटा भर के जल लेकर के जाते हैं अपने घड़े में से भर के, तो जहाँ घड़ा का वास होता है वहाँ ही पितरों का वास होता है। तो जहाँ से घड़े में से हम पानी लेके जल लेकर के जाते हैं तो पितृदोष स्वतः ही समाप्त हो जाता है, जैसे ही वह जल बाबा भोलेनाथ पर अर्पित होता है। और गुरुजी ने हमें बताया कि पांच लोगों को कभी भी चैन की नींद नहीं आती है, जिनमें से प्रथम है लोभी, रोगी, भोगी, कामी और ढोंगी। लोभी व्यक्ति हमेशा यह सोचता है कि आज मेरा इतना पैसा चला गया, ऐसा हो गया, वो पैसे के बारे में ही सोचता रहता है, इसमें खर्च हो गया, इसलिए वो उसको चैन की नींद नहीं आती। रोगी अपने रोग के कारण नहीं सो पाता। भोगी अपने कर्मों का भोग भोगता है, इसलिए वह चैन की नींद नहीं सो, सो सकता। चौथे नंबर पे आता है कामी और पांचवें नंबर पे आता है ढोंगी। जो ढोंग में, प्रपंच में हमेशा पड़े रहते हैं, उनको चैन की नींद कभी नहीं आ सकती। सिर्फ एक व्यक्ति ऐसा होता है जो कि चैन की नींद सोता है और वो होता है संत साधु महात्मा, जो कि बिल्कुल खुशहाल रहते हैं, उनके मन में किसी के लिए भी कोई द्वेष नहीं रहता है। वह कहाँ कहीं पर भी अगर अपना बिस्तर रख डाल लें तो वहाँ भी वह चैन की नींद सो सकते हैं, सो जाते हैं। तो ऐसा गुरुजी ने हमें आज की।
आज की कथा में गुरुजी ने हमें यह सब कुछ स्मरण कराया है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको थोड़ी ना बहुत ये मेरा जो कथा का सार मैं आपके साथ में छोटे भाग में जो आपके लिए लेकर के आती हूँ, थोड़ा ना बहुत आपके लिए उपयोगी होगी ही। तो चलिए मैं आप सभी से विदा लेती हूँ, आपको नमन करती हूँ। धन्यवाद। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। चलिए जाते जाते थोड़ा सा मंत्र जाप हम कर लेते हैं, स्मरण हम कर लेते हैं भगवान का। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। गौरा नमः शिवाय, भोले नमः शिवाय, हर हर भोले नमः शिवाय। नमः शिवाय। दोस्तों, साथियों, आप सभी अपने घर पर खुश रहें, खुशहाल रहें, सभी अच्छे से रहें। धन्यवाद। मैं आपसे विदा लेती हूँ। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मिलते हैं आगे की वीडियो में। शुक्रिया।